आरा नगर निगम में शशक्त इस्थाई समीती के सदस्य के रूप में कारे कर रहे भाश्पा नगर अध्याश्ट मितलेश कुश्वाहा ने अचानक से इस्थिफा दे कर सब को हैरान कर दिया वहीं आरा नगर निगम की महापौर को त्याग पत्र सौपा मितलेश कुश्वाहा में महापौर के उपर गंभीर आरोप लगाया है उन्होंने अपने इस्थिफा में साफ तोर पर लेखा है कि अस्थाई समीती के सभी सदस्यों से महापौर के द्वारा ससक्त अस्थाई समीती को धारित सभी कारे पालक सत्या महापौर द्वारा अपने नहित कर ली गई है जिससे नाराज होकर मिथलेश कुस्वाहा ने ससक्त अस्थाई समीती के सदस्य रहने में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखाई आगे उन्होंने नाम सरवजनिक नहीं करते हुए आरण नगर निगम के एक विसेस वाड में विकास के कारिको अन्य सभी वाड क तुल्ना में विसेस बताया है जबकि अन्य के साथ सौतेला जैसा विवहार किया गया है समुचित वाड में एक समान विकास ना कर कि कुछ एक वाड को छोड बाकि सभी वाड को विकास से मिलो दूर रखने का कारिक किया जा रहा है उन्होंने कहा कि अगर नगर निगम में अन्य वाड पारसत के बैठने के लिए कच्छ तक नहीं है ससक्त अस्थाई समीती के सदस्य सजादा नगर निगम के संबेदकों को विसेस रूप से ध्यान दिया जाता है जो की कहीं से भी नयाय संगत नहीं है उरे घटना करम को देखते हुए यही लगता है कि आरा नगर निगम की महापार द्वारा किसी एक की खातेदारी में दूसरे को नजर अंदाज करना ससक्त समीती के सदस्य मितलेश को सुवाह को नागमार गुजरा अब इस मामले में देखना दिलचस्प होगा कि आरा नगर निगम के अंत युद्ध में महापार खेमे में से कौन ब्रह का परियोग किया जा रहा है क्योंकि यह मामला उतना भी उल्जा हुआ नहीं है जितना की महच एक पढ़ त्याग पत्र पर समझा जा सके। बहराल दूसरी और यह भी देखना होगा कि मितलेश की पढ़ त्याग की अर्जी मानी जाती है या खारिज कर उन्हें मनाने का पर आस किया जाएगा